नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AjaySahuOnlineClasses पर। दोस्तों आज की क्लास में हम सक्ती जिला के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ये छत्तीसगढ़ राज्य का 33वां जिला है, तो ये सबसे नवीनतम जिला है छत्तीसगढ़ का। और इस तरीके से अब छत्तीसगढ़ में वर्तमान में टोटल 33 जिले हो चुके हैं, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। तो अब तक सक्ती जिले के संदर्भ में जितने भी ऑफिशियल डेटा जारी हो चुके हैं वो सब कुछ आज की क्लास में पढ़ने वाले हैं, तो पूरा वीडियो आप लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। अगर आप घर बैठे एडीओ एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो एडीओ का पैकेज हमारे एप्लीकेशन में अवेलेबल है। प्ले स्टोर पर AjaySahuOnlineClasses application डाउनलोड कर लीजिएगा। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से हमारे एप्लीकेशन में आपको cgpsc प्री का, cgvyapam का पैकेज मिल जाएगा। अलग से कोई सिंगल सब्जेक्ट भी लेना चाहे तो वो भी मिल जाएगा, जैसे छत्तीसगढ़ जीएस हो गया, हिंदी हो या इंग्लिश हो, तो ये सब कुछ हमारे एप्लीकेशन में मिलेगा। एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन के अंदर ही आपको हर एक इंडिविजुअल सब्जेक्ट का डेमो मिल जाएगा और डेमो अगर अच्छा लगता है तो आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं एप्लीकेशन के अंदर ही। तो आज का जो टॉपिक है वो है छत्तीसगढ़ का नवगठित जिला, जिसका नाम है सक्ती। ये 33वां जिला होगा। अभी नवरात्रि ऑफर चल रहा है और ये जो ऑफर है 26 सितंबर से लेकर 5 अक्टूबर तक चलेगा। हमारे सभी कोर्स में आपको 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा। जितने भी कोर्स का प्राइस है उसमें अलग से 20% का आपको छूट मिल जाएगा। आपको सिंपली क्या करना है, एप्लीकेशन में ये कोर्स लेने से पहले ये कोड अप्लाई करना है, आपको अलग से टाइप करना नहीं पड़ेगा। जैसे आप कोर्स को ओपन करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो कूपन कोड अवेलेबल करके दिखेगा, वहीं पे बाय डिफॉल्ट लिखा रहेगा नवरात्रि, उसको टच करके सिर्फ अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने पर आपको 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा। उसके बाद आप पेमेंट करिएगा तो आपको कोई सा भी कोर्स लें आपको 20% का डिस्काउंट मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले हम छत्तीसगढ़ का राजपत्र देखेंगे। ऑफिशियल जो अधिसूचना जारी हुआ है सक्ती जिले से संबंधित उसको हम देखेंगे। तो अधिसूचना कब जारी किया गया? 8 सितंबर 2022 को अधिसूचना जारी किया गया। अधिसूचना में लिखा हुआ है कि जांजगीर चांपा जिले की सीमाओं में परिवर्तन किया गया, मतलब सक्ती जिला जो है वो जांजगीर चांपा जिले को तोड़कर बनाया गया। तो इस नवीन जिला का जो ऑफिशियल नाम होगा यहाँ पे लिखा हुआ है सक्ती। जांजगीर चांपा जिला को परिवर्तित करके उसकी सीमाओं को तोड़कर नया जिला सक्ती बनाया जाएगा, ऐसा यहाँ पे लिखा हुआ है ना। अब यहाँ पे क्या याद रखना है कि इसको जो मातृ जिला है जांजगीर चांपा, और किस संभाग से ये टूटकर बना, बिलासपुर, और वर्तमान में भी ये सक्ती जिला जो है बिलासपुर संभाग का ही हिस्सा है। तो ये इस तरीके से जो बिलासपुर संभाग में अभी सबसे ज़्यादा जो नया जिला की हम बात करें तो बिलासपुर संभाग में ही बना है, क्योंकि पहले 5 था, उसके बाद गौरेला पेंड्रा मरवाही आया, उसके बाद सक्ती हो गया, सारंगढ़ भिलाई हो गया हो गया। इस तरीके से अगर आप बिलासपुर में देखेंगे तो वर्तमान में टोटल, टोटल 8 जिला है और छत्तीसगढ़ का सबसे अधिक जिला वाला संभाग भी बिलासपुर संभाग हो गया अभी वर्तमान की हम बात करें तो। और यहाँ पे अधिसूचना में इसके सीमाओं के बारे में भी जिक्र है और कौन-कौन सी तहसील को अलग से मिलाकर सक्ती जिला बनाया गया ये भी लिखा हुआ है। तो यहाँ पे हम देखते हैं जांजगीर चांपा के उपखंड सक्ती, डभरा एवं मालखरौदा तथा तहसील। अब यहाँ पे तहसील में ध्यान देंगे, तहसील में सक्ती, मालखरौदा, जैजैपुर, बाराद्वार, डभरा तथा अड़भार, ये टोटल छः सक्ती जिले में ये टोटल छः जिले हैं। तो जांजगीर चांपा के इन छः जिलों को अलग से तोड़कर सक्ती जिला बनाया गया और इस तरीके से सक्ती जिले में टोटल छः ये तहसील हैं, जो आ, आगे आपको मैप में भी मैं दिखा दूंगा। तो ये चीज़ भी हम एक बार पढ़ लेते हैं, उसके बाद मैप में हम कवर करेंगे। जैसे सक्ती जिला ये है, तो सक्ती जिला के नॉर्थ में, आ, साउथ में, ईस्ट में और वेस्ट में, मतलब उत्तर में, दक्षिण में, पूर्व में, पश्चिम में कौन कौन सा जिला या तहसील पड़ेगा ये लिखा हुआ है। तो सक्ती जिले के उत्तर में कोरबा जिला का करतला तहसील पड़ेगा, दक्षिण में आपका सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिला का सारंगढ़ तहसील पड़ेगा, पूर्व में आपका रायगढ़ जिले का खरसिया और रायगढ़ दो तहसील पड़ेगा और पश्चिम में आपका जांजगीर चांपा जिले का आपका सारा गांव एवं बमनीडीह दो तहसील पड़ेगा। ठीक है, इसमें कोई अंतर्राज्यीय कोई अलग राज्य नहीं है, मतलब अंतर्राज्यीय सीमा शेयर नहीं करता। इसका ये मतलब है कि सक्ती जिला जो है लैंड लैंड लॉक्ड, मतलब जिसको हम भू आवेष्टित जिला कहते हैं, जो किसी अन्य राज्य से सीमा शेयर नहीं करता। तो ये सक्ती जिले की खासियत है, आप ये याद रख सकते हैं। और इस तरीके से टोटल छत्तीसगढ़ राज्य में अब भू आवेष्टित जिलों की संख्या कितना हो गया, ग्यारह। ठीक है, तो आसान है, टोटल तैंतीस है, तो ग्यारह प्लस बाईस प्लस तैंतीस, आसान है, एक एक दो दो तीन तीन, ऐसे याद रख सकते हैं। एक एक क्या है, भू आवेष्टित जिले, दो दो क्या है जो भू आवेष्टित नहीं है, और तैंतीस क्या है टोटल छत्तीसगढ़ के अभी जो जिले हो चुके हैं वो, है ना। अब जो जांजगीर चांपा जिले था पूरा कंप्लीट इस तरीके से था, तो इतना एरिया को यहाँ यहाँ से तोड़ा गया और सक्ती जिला बनाया गया। सक्ती जिले का ऑफिशियल मैप है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो सक्ती जिले की सीमाओं के बारे में जो मैंने आपको बताया इस मैप में, मैं आपको एक बार और क्लियर कर देता हूँ। तो ये सक्ती जिला है, इसके उत्तर में आपका है कोरबा जिला, तहसील करतला। यहाँ पे दक्षिण में आप देखेंगे तो सारंगढ़ बिलाईगढ़ तहसील है सारंगढ़। पश्चिम में देखेंगे तो जांजगीर चांपा जिला पड़ेगा, तहसील सारंग सारागांव और बमनीडीह, और पूर्व में रायगढ़ के दो तहसील खरसिया और रायगढ़। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। कुल टोटल जो पड़ोसी जिले हैं वो है चार। चार कौन कौन से, कोरबा, बिलाईगढ़, सारंगढ़ है ना, सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिसको हम कहते हैं, रायगढ़ और जांजगीर चांपा, ये टोटल चार है। बलौदा बाजार टच नहीं करता, अगर आप मैप में देखेंगे तो लगता है ऐसा है कि बलौदा बाजार टच करता है, लेकिन अधिसूचना में तो प्रॉपर जो सीमाएं बताई गई हैं उसमें कहीं भी बलौदा बाजार का जिक्र है ही नहीं। तो आप ये याद रखेंगे कि बलौदा बाजार को टच नहीं करता है ना। कुल टोटल जो है चार पड़ोसी जिले हैं। अंतर्राज्यीय सीमा जीरो, मतलब किसी और राज्य से इसकी सीमा नहीं लगती, भू आवेष्टित जिला है इस तरीके से, और वर्तमान में ग्यारह भू आवेष्टित जिले हो चुके हैं। अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें छत्तीसगढ़ के टोटल तैंतीस जिले हैं, उसका ट्रिक मैं आपको बताऊंगा, जिसमें से कितने भू आवेष्टित है, कितने नहीं हैं, क्या क्या परिवर्तन हुए हैं, सब कुछ ऐसे मैं आपको बताऊंगा। जैसे सबसे बड़ा जिला कौन सा होगा, सबसे छोटा जिला कौन सा होगा, है ना। तो अभी तक मैं चेक कर पा रहा हूँ तो सबसे बड़ा ज़िला कोरबा दिख रहा है और सबसे छोटा जो ज़िला है वो।
मनेंद्रगढ़ जो अभी नया जिला बना है उसके बारे में आपको बताऊंगा, है ना। तो मनेंद्रगढ़ चिरमिरी जो नया जिला बना था ना उसके बारे में भी हम देख लेंगे कि और देख लेंगे, एनालिसिस मैं और कर लूँगा अच्छे से कि सबसे बड़ा कौन सा है, सबसे छोटा कौन सा। अभी ऊपर ऊपर से मैंने देखा और अच्छे से एक वीडियो आएगा जिसमें सब कुछ आपको बताया जाएगा, ठीक है। तो उस चीज़ के लिए आपको एक अलग वीडियो मिलेगा। सक्ती जिले के संदर्भ में और हम देख लेते हैं कि क्या क्या महत्वपूर्ण चीज़ आपको याद रखना है। सक्ती जिले की जो घोषणा की गई थी कि सक्ती जिला बनाया जाएगा, कब किया गया था? 15 अगस्त 2021, जब चार जिलों, चार नए जिलों की बनाए जाने की घोषणा की गई थी उसी दौरान। और इसका जो अधिसूचना राजपत्र में प्रकाशित कब किया गया था ऐसा पूछा जाए तो 8 सितंबर को प्रकाशित किया गया। और 8 सितंबर के एक दिन बाद 9 सितंबर 2022 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा इस नए जिले का शुभारंभ किया गया। इस तरीके से छत्तीसगढ़ का ये 33वां जिला बन गया। सबसे नवीनतम जिला भी अगर आपसे पूछा जाए, सबसे नवीनतम जिला, तो आप याद रखेंगे सक्ती जिला है। मातृत्व जिला जांजगीर चांपा, मतलब जांजगीर चांपा से ये टूट कर बना। और कौन से संभाग में ये आता है? ये बिलासपुर संभाग में आता है। तो इस तरीके से अब बिलासपुर संभाग में 8 जिले हैं और सर्वाधिक जिले वाला संभाग बिलासपुर संभाग बन गया है। 3 उपखंड है, उपखंड है सक्ती जिले के, सक्ती, डभरा और मालखरौदा। विधानसभा सीट 3 है और तहसील जो है वो टोटल 6 है। सक्ती, मालखरौदा, जैजैपुर, बाराद्वार, डभरा, अड़भार। इसका लोकेशन भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ। देखिए इस तरीके से है, यहाँ पे आपका आउटर स्ट्रक्चर है सक्ती ज़िले का, जहाँ पे यहाँ पे आपका सक्ती तहसील है, बाराद्वार तहसील, जैजैपुर, अड़भार, मालखरौदा, डभरा, है ना। लोकेशन हल्का फुल्का ऊपर नीचे ऐसा हो सकता है, ये मैं याद करने के हिसाब से बनाता हूँ। एक दो लोग कमेंट किए थे कि जैसे कि यहाँ पे लिखा है डभरा, तो डभरा सर यहाँ पे नहीं यहाँ पे, तो हो जाता है, है ना। एकदम से एग्जैक्टली लोकेशन ऐसे आपको एग्जाम में आएगा भी नहीं, आपको ट्रिक के हिसाब से याद रखना है। मैपिंग इस तरीके से बनाया जाता है ताकि आपको याद हो सके। एकदम एग्जैक्ट गूगल मैपिंग के हिसाब से तो हम लोकेशन बता नहीं पाएंगे, उतना पॉसिबल नहीं होता है एग्जैक्ट देना, तो ऊपर नीचे हो जाता है, उस चीज़ को आप इग्नोर करिएगा। सक्ती ज़िले की विशेष बातें और क्या क्या है, देखिए सक्ती ज़िले का जो मुख्यालय होगा वो तो सक्ती होगा। इसकी अगर हम भौगोलिक दृष्टि से हम बात करें तो यहाँ पे साधारणतः लाल पीली मिट्टी पाई जाती है और यहाँ पे जनरली जो है धान की खेती होती है। धान की सबसे अधिक खेती जांजगीर चांपा ज़िले में, जैसे कि हम पढ़ते थे पहले भी कि होता है, तो जांजगीर चांपा से ही टूट कर बन रहा है। तो आपको याद रखना है कि सक्ती ज़िले में साधारणतः धान की खेती सबसे ज़्यादा होती है और सिंचाई जो भूमि है, मतलब सिंचित भूमि बहुत ज़्यादा, इसमें सिंचित भूमि नाइन्टी प्लस परसेंट अगर आप माने तो सिंचित भूमि यहाँ पे ज़्यादा है, है ना। नदी महानदी, मांड नदी और लात नदी, ये तीन नदी का संगम है चंद्रपुर सक्ती में। तो ये तीन नदी आप याद रख सकते हैं, महानदी, मांड, लात, जिसका संगम स्थल चंद्रपुर सक्ती जिला में अभी है। यहाँ पे हम देखेंगे ये है महानदी, मांड और लात। लात नदी आपका रदन की पहाड़ी से निकलता है और आपका मांड नदी जो है मैन पार्ट, मांड नद, मांड नदी जो मैन पार्ट से निकलता है सरगुजा से। तो ये चीज़ भी हमने देखा हुआ था।
इसमें कुछ कुछ चीज़ें आपको अपडेट करनी है, जैसे भौगोलिक विभाजन, तो यहाँ पे सक्ती आएगा, तो ये सक्ती का जो भौगोलिक विभाजन है वो क्या आएगा, छत्तीसगढ़ के मैदान महानदी बेसिन के अंतर्गत ही आएगा। जनजाति की हम बात करें तो यहाँ पे देखिए आपका कंवर, मंझवार, खड़िया, ये सब की जो जनजाति हैं, बिंझवार, इनका जो है संकेंद्रण है, मतलब जनरली इन जनजाति के लोग इस एरिया में रहते हैं। परिवहन की हम बात करें तो नेशनल हाईवे 49, यहाँ पे आप देखेंगे नेशनल हाईवे 49 चांपा से लेकर इधर सक्ती को होते हुए रायगढ़ की ओर जाता है, जो नेशनल हाईवे 49 है। स्टेट हाईवे 16 आएगा आपका सक्ती में। कुछ महत्वपूर्ण स्थल की चर्चा हम कर लेते हैं, जैसे पहले हम देख लेते हैं चंद्रपुर। तो चंद्रपुर में मैंने आपको बताया था कि महानदी मांड लात का संगम स्थल है एक, तो ये चीज़ आपको याद रख लेना है चंद्रपुर के बारे में। इसके अलावा चंद्रहासिनी माता का मंदिर है चंद्रपुर में, और चंद्रपुर जो है कोसा उद्योग के लिए फेमस है। यहाँ पे कोसा से संबंधित जो आ, कपड़े वगैरह जो बनाए जाते हैं उस लिए उसके लिए ये प्रसिद्ध है, है ना। बाराद्वार में डोलोमाइट का अच्छा खासा भंडार है और यहाँ पे औद्योगिक क्षेत्र प्रस्तावित है। ठठारी नामक एक जगह है जहाँ पे मौर्यकालीन सिक्के मिले हैं, जो कि हम हिस्ट्री में पढ़े थे। बालपुर की हम बात करें तो सातवाहन कालीन जो राजा थे अपिलेक, इनके सिक्के मिले। मुकुटधर पांडे, बंसीधर पांडे, लोचन प्रसाद पांडे का बालपुर जो है जन्म स्थल है। इसी कारण साहित्य के तीर्थ के नाम से भी बालपुर को जाना जाता है। किरारी की हम बात करें तो किरारी में सातवाहन कालीन काष्ठ स्तंभ मिला था, जो वर्तमान में महंत घासीदास संग्रहालय में रखा गया है। पूछा जाता है कि काष्ठ जो स्तंभ है वो कहाँ से बरामद हुआ या कौन से कालीन का था या वर्तमान में कहाँ रखा गया है, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। सक्ती जो है छत्तीसगढ़ के चौदह देसी रियासतों में से एक था और सबसे छोटा देसी रियासत था सक्ती। ये जो देसी रियासत था यहाँ पे राजगोंड वंशों का शासन हुआ करता था और यहाँ पे रेनखोल और दमोदरा जैसे सूर्य सुंदर पर्यटन स्थल है। रेनखोल में रेनखोल की गुफा फेमस है, दमोदरा में आपका जलप्रपात आप सुने होंगे दमोदरा के नाम से। तो ये चीज़ जो है सब कुछ सक्ती के अंदर आएगा। अड़भार में जो है अष्टभुजी माता का मंदिर अड़भार में स्थित है। इसके साथ साथ आपका विष्णु की चतुर्भुजी प्रतिमा भी है अड़भार में। अड़भार के संदर्भ में और कुछ कुछ पढ़ लेते हैं। यहाँ अष्टभुजी देवी की मूर्ति स्थापित है। यह स्थान छत्तीसगढ़ के प्रमुख शक्तिपीठों में से एक है। कोलकाता स्थित कालीघाट की तरह अड़भार की अष्टभुजी देवी दक्षिणमुखी मूर्ति है। तो दक्षिणमुखी मूर्ति ये भी आप याद रख सकते हैं। प्राचीन काल में इसे अष्टभुजी के मंदिर और शहर को घेरने वाली विशाल दीवारों के का, द्वारों के कारण अष्टद्वार के नाम से जाना जाता था। पहले इसका जो नाम था वो अष्टद्वार था, लेकिन बाद में इसका नाम कालांतर में चेंज होकर अड़भार हो गया। तो अष्टद्वार अड़भार एक ही है, पहले अष्टद्वार नाम था, अभी अड़भार के नाम से जाना जाता है। गुंजी नामक स्थान के बारे में हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे प्राचीन शिलालेख पाए जाए हैं, पाए गए हैं जो पाली भाषा में लिखे हुए हैं और ये संभवतः पहली शताब्दी के हैं। महाभारत काल में इस स्थान का उल्लेख ऋषभ तीर्थ के रूप में मिलता है। गुंजी में ऋषभ तीर्थ के रूप में इसका उल्लेख मिलता है महाभारत काल में। फिर अगला है तुर्री धाम। तुर्री धाम में मकर संक्रांति हो गया या फिर महाशिवरात्रि हो गया, इस दिन मेला लगता है। और इस जिले में साराडीह और कलमा नामक दो बैराज है जो कि महानदी नदी पर स्थित हैं। यहाँ पर है देखिए ये महानदी हो गया और ये है आपका साराडीह और ये है आपका कलमा, है ना। तो ये साराडीह बैराज और कलमाडीह बैराज महानदी पर स्थित है। ये सक्ती जिला का मैप है। तो जितना कुछ मैंने आपको थ्योरी में बताया उसको एक बार और मैप में बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए दमाऊ दर्रा में आपको दमाऊ दर्रा जलप्रपात याद रखना है। ये है गुंजी, प्राचीन शिलालेख जो पाली भाषा में लिखा हुआ है। ऋषभ तीर्थ के रूप में भी इस स्थान को जाना जाता है। महाभारत काल में इसका उल्लेख मिलता है और वरदत्त श्री का जो शिलालेख है वो माना जाता है। तुर्री धाम की हम बात करें तो मकर संक्रांति शिवरात्रि में मेला लगता है। सक्ती के बारे में आपको याद रखना है कि छत्तीसगढ़ के चौदह देसी रियासतों में से एक था और सबसे छोटा देसी रियासत है और यही जिला मुख्यालय बना है। अरभार में अष्टभुजी माता का मंदिर और चतुर्भुजी विष्णु की प्रतिमा। किरारी में आप क्या याद रखेंगे, सातवाहन कालीन काष्ठ स्तंभ बरामद हुए हैं। और बालपुर में क्या याद रखेंगे, सातवाहन कालीन अपीलक के सिक्के बरामद हुए हैं। और साहित्य का तीर्थ के नाम से भी, तीर्थ स्थल के नाम से भी इसको जाना जाता है क्योंकि मुकुटधर पांडे, बंसीधर पांडे और लोचन प्रसाद पांडे का जन्म स्थल है बालपुर। यहीं से महानदी होकर इस तरह से गुजरती है और महानदी हो गया, यहाँ पे लात नदी हो गया और यहाँ पे मांड नदी हो गया। तीनों का जो संगम स्थल है वो है चंद्रपुर। और चंद्रपुर में क्या क्या आपको याद रखना है, मांड, महानदी और लात के संगम स्थल के साथ साथ चंद्रहासिनी माता का मंदिर यहाँ पे स्थित है। इधर आप देख लेते हैं बाराद्वार में क्या याद रखना है, डोलोमाइट का भंडार, नवीन औद्योगिक क्षेत्र प्रस्तावित है। ठठारी में मौर्यकालीन सिक्के बरामद हुए। तो ये सब कुछ आपको याद रखना है। यहाँ पे रेनखोल और दमाऊ दर्रा दो पर्यटन स्थल भी है इधर ऊपर में, ठीक है। तो इतना कुछ आपको याद रखना है सक्ती जिले के संदर्भ में। कुछ इतिहास एवं मान्यताएं भी देखते हैं सक्ती जिलों के संदर्भ में जो प्रचलित हैं। सक्ती जिले के इतिहास पर नज़र डालें तो इसका, इसके नाम को लेकर कुछ कहानियां हैं। माना जाता है कि यह क्षेत्र संबलपुर शाही परिवार के अधीन आता था। दशहरे के दिन गोंड राजाओं ने भैंसों को लकड़ी की तलवार से मारकर अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया था। दशहरे के दिन गोंड राजाओं ने लकड़ी की तलवार से भैंसों को मारकर अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया। उसके प्रदर्शन से प्रसन्न होकर संबलपुर के राजा ने सक्ती को एक स्वतंत्र रियासत का दर्जा दे दिया और सक्ती रियासत छत्तीसगढ़ के प्रमुख मान्यता प्राप्त राज्यों में से एक है। मान्यता के अनुसार यहाँ की भूमि शक्ति से भरपूर है और जैसे शक्ति प्रदर्शन किया गया था लकड़ी की तलवार से भैंसों को मारकर, तो इसी के कारण इसका नाम जो है वो शक्ति पड़ा, शक्ति प्रदर्शन के कारण। मध्य प्रदेश के समय यह सबसे छोटी रियासत थी, मतलब छत्तीसगढ़ की जो चौदह रियासतें थी उसमें से सबसे छोटी रियासत थी और छत्तीसगढ़ गठन के 22 साल के बाद अब इसे अलग से नया जिला बनाया गया। सक्ती ज़िले के क्षेत्रफल की हम बात करें तो एक लाख इक्यावन हज़ार सात सौ छिहत्तर हेक्टेयर के आसपास इसका क्षेत्रफल है। तो ये सब कुछ आपको सक्ती ज़िले के संदर्भ में याद रखना है। तो आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे। नमस्कार, धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।